Welcome everyone, most welcome to this live session. अगर आप देख रहे हैं तो कमेंट जरूर करो भाई। मतलब मैं पहले नहीं कहता था बट मुझे अब कहना पड़ता है, कहना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि कहता नहीं हो तो शायद आप करते भी नहीं हो। देखो भाई, इस वीडियो में हम सेट करने वाले हैं Conversion tracking, और ये वैसे तो सबके ऊपर लागू है। फेसबुक के अंदर Conversion एड्स हमें सेट करने होते हैं, और मुझे तो पता नहीं था शुरू में, और मैं मान के चलता हूँ कि किसी को भी नहीं पता होता। किसी को कैसे पता होगा, जब तक ना सीखोगे ना देखोगे तो किसी को पता नहीं होगा, राइट। कोई ना कोई कहीं ना कहीं से सीखता है, और हो सकता है बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पर पड़ी हों, तो मुझे किसी वीडियो से समझ में आया, किसी से नहीं आया समझ में, बट मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि मेरी इस वीडियो को देखकर बहुत से लोगों को ज़रूर समझ में आएगा कि फेसबुक मेटा एड्स में Conversion tracking कैसे सेट की जाती है, Conversion tracking होती क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों होती है। ये सब चीज़ों के ऊपर इस वीडियो का जो उद्देश्य है वो ये है। तो वीडियो बड़ी सिंपल है, ये सारी चीज़ें मैं कवर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट कीजिए कि आप क्या सोच रहे हैं कि वीडियो कैसी रहेगी आगे तक। देखिए, अभी ये कमेंट कर दीजिए और एक कमेंट वीडियो देखने के बाद भी कीजिएगा, इससे अभी की उम्मीद पता लग जाएगी क्या है, और वीडियो देखने के बाद की उम्मीद। कई बार ऐसा होता है वीडियो के शुरू में बहुत एक्साइटमेंट होता है और बाद में निकलता है अंडा, मतलब कुछ हुआ ही नहीं, यूजलेस वीडियो था। बट अभी मैंने एक्सपेक्टेशन सेट की है आपकी कि इस वीडियो में हम सीखेंगे Conversion tracking क्यों होती है, कैसे होती है, क्यों जरूरी होती है, ये सारी चीज़ें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं अपने बारे में बताना भूल गया, राइट। मेरा नाम है सुनील चौधरी, मैं हूं एक Digital Success Coach, और जितना सादा सिंपल मैं दिख रहा हूं उससे ज़्यादा सक्सेसफुल कोच हूं। <laughs> मतलब मजाक वाली बात नहीं है। आप गूगल में जाके डालेंगे ना इंडियाज लीडिंग digital Coach, मैं आपको पहले पेज पर भर भर के मिलूंगा। फिर आप डालेंगे Digital Success Coach, मैं आपको पहले पेज पर मिलूंगा। फिर आप डालेंगे India's leading digital coach, digital success coach, freedom lifestyle coach और best SEO expert in India तो भी मिलूंगा, best SEO coach in India डालेंगे तो भी मिलूंगा। कुल मिलाकर अच्छा खासा एसईओ प्रेजेंस है मेरा, सोशल मीडिया प्रेजेंस है, और जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं उन्हें पता है कि कितनी ज़्यादा वैल्यू मैं देने की कोशिश करता हूँ, और मुझे तो पता ही है, I am very honest with you. और यूट्यूब के मामले में बड़ा फेल हूँ मैं, यूट्यूब पे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते, बट वहाँ से इनकम बहुत आती है मुझे। मतलब यूट्यूब चैनल से मुझे आराम से पचास हज़ार से एक लाख रुपए महीने आ जाते हैं और सब्सक्राइबर हैं दो हज़ार। अगर ये चीज़ भी सीखना चाहते हैं तो भी आप इसके लिए मुझसे जुड़ सकते हैं। टॉपिक से नहीं भटकते हैं, बात करते हैं Conversion tracking की। शुरू करते हैं। Number one number one point is, मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ बड़े आराम से, सीखने वाली चीज़ है, कोई फैंसी वीडियो नहीं है, सीखने वाला वीडियो है, राइट। तो हम करते हैं अपनी एंटायर स्क्रीन शेयर आपके साथ। एंटायर स्क्रीन नहीं शेयर करेंगे हम आपके साथ, हम आपके साथ करेंगे थोड़ी सी स्क्रीन शेयर। थोड़ा सा वेट करें दोस्तों, इंतज़ार का मज़ा अच्छा मिलेगा आपको, आनंद आएगा। ओके, तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ क्या, अपना माइंड मैप, पर मुझे बाद में फिर फेसबुक भी शेयर करना पड़ेगा। Okay guys, entire screen, let's go. So this is my entire screen and मैं अपने आप को कहाँ रखूँ, यहाँ रखूँ, यहाँ रखूँ, यहाँ रखूँ, कहाँ रखूँ, विच इज़ द बेटर. <laughs> मतलब मैं चाहता हूँ मैं भी दिखूँ, तो यहाँ तो भाई बिल्कुल गलत है। खैर यहाँ रखने की कोशिश कर लेते हैं फिलहाल, यहाँ रख लेते हैं। चलो यार, मतलब इसी चीज़ में एक मिनट निकाल दिया हमने। ऐसा होता है, ह्यूमन बिहेवियर है। तो हम चलते हैं अपने एक्स माइंड पर और यहाँ पर हम लिखते हैं Facebook conversion conversion tracking setup. ये अब कोई फैंसी वीडियो आप नहीं देख रहे हो, एक रियल आदमी के साथ सीखने की कोशिश कर रहे हो, एक रियल कोच के साथ आप सीखने की कोशिश कर रहे हो, राइट। तो वीडियो पूरा देखना, मस्त मज़ा आएगा आपको। और मैं इसको कहाँ जाके सेव करूँ, डॉक्यूमेंट्स में, माइंड मैप्स में इसको मैं जाके सेव कर देता हूँ, राइट। तो Conversion tracking, पहले तो व्हाट व्हाट पे बात कर लेते हैं कि व्हाट Conversion tracking होती क्या है, राइट। तो इस चीज़ के ऊपर बात कर लेते हैं सबसे पहले। और Conversion tracking होती है कि हम फेसबुक पर हमने एक ऐड चलाया और हम उस ऐड से कुछ चाहते हैं, राइट। हम चाहते हैं कि हमने एक जो गाइड बनाई है, फॉर एग्जांपल एक हमने पेज बनाया है अपनी वेबसाइट पर, वहाँ तक बंदा पहुँच जाए, राइट। तो होता है Conversion, मान लेंगे हम Conversion, राइट। तो पहुँच जाए बस बंदा, वो हो गया Conversion. बट कई बार ऐसा भी होता है कि हम चाहते हैं कि बंदा एक स्पेसिफिक एक्शन ले ले, तो हम मान लेंगे Conversion. बंदा एक फेसबुक पेज पर गया, वहाँ पर उसने एक फॉर्म भरा, फॉर्म भरने के बाद वो दूसरे पेज पर जाएगा, तब माना जाएगा कंप्लीट Conversion. तो Conversion कई प्रकार के होते हैं। एक तो ये होता है कि बंदा सीधा मेरी वेबसाइट पे आ गया, ये Conversion नहीं है, एक तरीके से वेबसाइट ट्रैफिक है। तो Conversion एक्चुअली या तो लीड्स कलेक्ट करने के लिए किया जाता है या सेल्स के लिए। बेसिकली जो दो चीज़ें हैं मेन हैं, पहला है आपका या तो बंदा सेल्स करने के लिए कर रहा है या फिर उसके लिए कर रहा है। तो Conversion किया क्यों जाता है, ज़रूरत क्या है Conversion की, राइट। यहाँ से जाके पहले हम अपना मैप बदल लेते हैं। मैप कौन सा सही रहेगा हमारे लिए, ये सही रहेगा। अरे भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा है, चलो ये कर लेते हैं। ओके ठीक है, ये कर लेते हैं। तो पहला पॉइंट था व्हाट और दूसरा पॉइंट है वाई। Conversion क्यों, Conversion क्यों करना चाहिए, राइट। तो कई बार क्या होता है कि बंदा हमारी वेबसाइट पे आया, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मेरी वेबसाइट है ये, मैं चाहता हूँ बंदा इस पेज पे आए और इस स्कूल को ज्वाइन करे, हमारे करियर बिल्डिंग स्कूल को ज्वाइन करे। तो उसको जो पेज दिया गया है ऐड में आने के लिए, वो दिया गया है ये top platforms to earn high affiliate income. इस पेज पर बंदा आए। अब बंदा आया, उसने देखा और चला गया, तो कन्वर्ट नहीं हुआ, कन्वर्ट नहीं हुआ बंदा, तो Conversion कहाँ से माना जाएगा, राइट। अब इसी चीज को करने के लिए कुछ लोग अच्छे खासे पैसे खर्च कर देते हैं और चले जाते हैं कन्वर्ट किट जैसे टूल पर। तो अगर आप अपने दिमाग में ले आओगे कि मुझे कन्वर्ट किट टूल की जरूरत है तो फिर है, उसके बिना काम नहीं चलेगा। बट आपके दिमाग में ही नहीं है, आपको यहीं से काम चलाना है तो यहाँ से भी हंड्रेड परसेंट काम चल जाएगा। मैं ऐसे कोचेस, ऐसे वेबसाइट ओनर्स को जानता हूँ जिन्होंने आज तक कन्वर्ट किट को एक रुपया नहीं दिया, और स्टूडेंट्स फिफ्टी थाउजेंड पेड स्टूडेंट्स, पचास हजार पेड स्टूडेंट्स हैं उनके, या फिर पचास हजार उनके कस्टमर्स हैं, या एक लाख उनके कस्टमर्स हैं, और कन्वर्ट किट कभी यूज नहीं किया। सो, इस LMS में या वेबसाइट में ऐसे बहुत सारे टूल होते हैं, तो आपको कन्वर्ट किट जाने की जरूरत नहीं पड़ती। कुल मिलाकर बंदा इस पेज पर आया है बट उसने अंदर एक्शन नहीं लिया। एक्शन क्या है? गेट कोर्स फॉर फ्री, इस पर क्लिक करेगा बंदा, और जब वो इस पर क्लिक करेगा तो उसका पूछा जाएगा लॉग इन विद गूगल। जब वो लॉग इन करेगा गूगल के साथ तो उसका हमारे पास ईमेल आईडी आ जाएगा। यही है हमारा उद्देश्य। और वो उस अकाउंट में इस करियर बिल्डिंग स्कूल पर रजिस्टर हो जाएगा एज अ यूजर, राइट। यही हम चाहते हैं। तो वो हो गया कन्वर्ट, हमारा फ्री का स्टूडेंट बन गया, हमारा फ्री का कस्टमर बन गया, बायर बन गया। तो इसके लिए फेसबुक को बताना है कि जब वो अल्टीमेटली उस पेज पर पहुंच जाए तो समझो Conversion है। अब मैं आपको एक स्टूडेंट के खाते से दिखाता हूँ। ये हमारे एक स्टूडेंट का खाता है, बोले तो अकाउंट है, और यहाँ पर हमने अपने अपने फेसबुक पर ऐड चलाया। बंदा फेसबुक ऐड से इस पेज पर आएगा, राइट, इस पेज पर, इस पेज पर आएगा शुरू में। इसके बाद बंदा जब अंदर जाएगा कंटिन्यू, तो देखो यहाँ पर पीछे जो हमारा URL था जो हमने फेसबुक को दिया वो ये URL था, इस वाले URL पे आया। तो इसको हमने Conversion में नहीं डाला, हमने Conversion में क्या डाला, हमने ये वाला URL डाला कि भाई ये लिखा हो और ये लिखा हो, इस पेज पर जब बंदा पहुंच जाए तो समझो Conversion हुआ। और इस पेज पर पहुंचने का एक ही तरीका है कि बंदा हमारे स्कूल पे साइन अप करेगा, राइट। इसको एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो आप तो मैं आपको ना इसका लिंक जो है दे रहा हूँ, ये लिंक मैं आपको दे रहा हूँ और इस लिंक पे आप क्लिक करके खुद से एक बार स्टडी करके देख सकते हैं। मैं इसे चैट में डाल देता हूँ जिससे आपको सबको ये मिल जाएगा। ये मैंने डाल दिया, test the page and try to sign up. मतलब मैं कोई बहाना नहीं लगा रहा हूँ कि आप साइन अप करो, I am just giving you for testing. तो मैंने डाल दिया है, जहाँ भी आप देख रहे हो वीडियो को, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, आई होप ये सब जगह जाएगा। मेरा कमेंट आपको मिल गया होगा। अगर आपको कमेंट मिल गया है तो कमेंट कर दें यस मिल गया। तो ये इस पर जाएगा बंदा और फिर दूसरे पेज पर जाएगा, तो समझो हमारा Conversion हुआ, राइट। अब दोबारा से जाके फटाफट से देख लेते हैं। ये हमारा पेज था, राइट, और इस पर बंदा गया और फाइनली इसके अंदर गया तो Conversion है। तो हमें ये वाली जो चीज़ है ये लेनी पड़ेगी और फेसबुक को बताना पड़ेगा कि भाई यहाँ जब बंदा पहुंच जाए, ऐसे किसी URL पर पहुंच जाए जिसमें ये दोनों चीज़ें हों साथ में, तो समझो Conversion हुआ। तो हमें फेसबुक को बताना पड़ेगा, राइट। अब आगे का प्रोसेस करते हैं। आगे का प्रोसेस देखिए यहाँ से शुरू होगा। हमें जाना होगा अपने एड्स मैनेजर में। उसके लिए मैंने शॉर्टकट बना रखा है, शॉर्टकट से गए एड्स मैनेजर में। जब आप एड्स मैनेजर में चले जाते हैं तो यहाँ पर घर के नीचे, झोंपड़ी के नीचे थ्री बार्स हैं, there are three bars, click on them, click कीजिए Events Manager पर। Events Manager, इवेंट माने होती है घटना, घटना का मैनेजमेंट, घटना ही है, बंदा आपकी वेबसाइट पे आ रहा है तो that is an event. Events के मैनेजर पे जा रहे हैं, वैसे तो यहाँ Events Manager में आपकी वेबसाइट पे जितने भी लोग आते हैं सब पता चलता रहता है, सब पता चलता है, राइट। डेटा सोर्सेज में जाइए आप, डेटा सोर्सेज में जाइए और यहाँ पूरा पता चलता है। जैसे गूगल के एनालिटिक्स में पता चलता है कि आपकी वेबसाइट पर कितने लोग आए। तो हमारी वेबसाइट पर लास्ट 28 डेज में कितने वेबसाइट कितने लोग आए हैं ये हमें यहाँ से पता लग जाएगा। 20,900 लोग हमारी वेबसाइट पर आए, 20,900 यानी दिन में 1,000 से ज़्यादा हैं। 3,500 लीड हैं, 2,800 व्यू कंटेंट है, 63 एड टू कार्ट है, 42 ट्रायल हैं, 29 33 चेकआउट हैं। बहुत कम है, मतलब सुनने में आपको ज़्यादा लग रहा होगा। I am not satisfied, okay, not at all. Satisfy का तो 1% भी नहीं है कुल मिलाकर। यहाँ पर सारा दिख जाता है, बट हमें अभी Conversion की बात कर रहे हैं। बार बार टॉपिक से भटक जाता हूँ मैं वापस से। तो यहाँ पर जब लेफ्ट साइड में आप आते हो, पहला है ओवरव्यू, दूसरा है डेटा सोर्सेज, तीसरा है कस्टम कन्वर्जन्स। कस्टम Conversion ही वो एक एरिया है जहां आपको Conversion tracking के लिए सेटअप करना है। और यहाँ हमने बहुत सारे Conversion tracking Set up किए हुए हैं, बट हमें एक नया करना है। तो नए पे जाएंगे, क्रिएट कस्टम Conversion, और यहाँ पे डालेंगे जो भी पेज का नाम है उसका नाम डालेंगे। उसका नाम है हमारा एफिलिएट रिसोर्सेज फ्री गाइड। और डिस्क्रिप्शन में भी सेम चीज दे देंगे, affiliate resources free guide, free guide. और जो हम कॉपी करके लाए हैं वो यहाँ पर rules, event all URL traffic, यानी जो जो हम यूआरएल यहाँ देने वाले हैं, जो भी पहुंच जाए यहाँ पर उसको हम मान लेंगे कि बंदा हमारा कन्वर्ट हो गया है, राइट। और भी चीजें हैं यहाँ पे, वो हम किसी और सेशन में बात करेंगे। बट यहाँ पे कंटेंट्स, यूआरएल कंटेंट्स, यानी यूआरएल में अगर आपको ये चीज मिल जाए, ये जो हम वहां से कॉपी करके लाए थे, ये वो बंदा कोर्स के अंदर आ चुका है। बैक जाते हैं एक बार, बंदा यहाँ पे आया, उसने साइन अप किया, रजिस्टर किया, गूगल के साथ लॉगिन किया और अंदर गया कोर्स के अंदर। जब वो कोर्स के अंदर गया तो उसको ये चीज़ यहाँ पहुंच गया वो। तो ये चीज़ हम लेकर आए और हमने फेसबुक में कस्टम Conversion में डाल दी है कि यहाँ तक बंदा पहुंच जाए तो समझो कि Conversion हो चुका है। तो बेसिकली ये आपको क्रिएट कर देना है। मैंने एक्चुअली पहले से क्रिएट किया हुआ है। देखिए ये रहा टॉप एफिलिएट रिसोर्सेज, छह बंदे इस पे आ चुके हैं। शायद आप भी उनमें से एक हों छह बंदों में से, क्योंकि मैं छह बार नहीं गया हूँ इसके ऊपर। बट हाँ, जिस अभी स्टूडेंट का खाता दिखा रहे थे वो गई है तीन चार बार, मतलब तो ये हो गया। तो इसको मैं एक बार दिखा भी देता हूँ आपको। करने के बाद ये ऐसा दिखता है, एफिलिएट रिसोर्सेज इवेंट है, पेज को किसी ने देखा तो कन्वर्ट है, क्योंकि देखने से पहले वो अपना नाम, नंबर, ईमेल आईडी, रजिस्ट्रेशन कर चुका है। और कौन सा, ये देखिए यहाँ पे वो चीज़ लिखी हुई है जो हम चाहते थे।
कि यहाँ तक बंदा पहुंच जाए, यहाँ तक वो यूजर पहुंच जाए तो कस्टम Conversion है। वैल्यू इसकी हमने अभी नहीं दी है क्योंकि ये फ्री है। एग्रीगेटेड इवेंट मैनेजमेंट नहीं दिया, वो सब नहीं दिया है, अभी Conversion है। तो अभी क्या है कि ये छह सात तो हमारे टेस्टिंग में दिख रहे हैं, बट ओवरऑल एड चलता रहेगा तो हमें पता लग जाएगा कि कितने लोग आ रहे हैं इस Conversion से। तो आई होप आपको स्टेप बाय स्टेप मैं समझा पाया कि Conversion कैसे होता है और क्यों होता है। मैं एक बार दोबारा बताता हूँ आपको, राइट। मैंने तो बहुत बड़ी कोई गलती कर दी शायद। मैं आपको एक बार दोबारा दिखाता हूँ क्योंकि बड़ी मिस्टेक हमने की कि हम Screen Share Karna Bhool Gaya. दोबारा शुरू करते हैं, कोई बात नहीं दोस्तों, ऐसा अक्सर हो जाता है मेरे साथ और ऑनलाइन वाले लोगों के साथ। तो देखिए दोस्तों, दोबारा जाते हैं, हम जाते हैं, ये घर के नीचे थ्री बार्स हैं, थ्री बार्स में हम Events Manager पे गए और उसके बाद अभी तो आई होपफुली मेरी स्क्रीन आपको दिख रही होगी, मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा जुगाड़ कर लेता हूँ, राइट। Events Manager में जाने के बाद आपको लेफ्ट में जाना है। लेफ्ट में जाकर ये गोले के अंदर एक स्टार बना हुआ है कस्टम कन्वर्जन्स, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे क्रिएट Custom Conversion पर क्लिक करना है। इसका नाम देना है जो भी आपका पेज है, एफिलिएट रिसोर्सेज, यहाँ पर भी वही नाम दे दीजिए एफिलिएट रिसोर्सेज, और ऑल यूआरएल ट्रैफिक रखना है। ये यहाँ पर जाना है, हम अपने लेकर आए थे कि हम जो फेसबुक में डाल रहे हैं यूआरएल ऐड में, वो ये है, बंदा यहाँ जाएगा पहले, बट कन्वर्ट हुआ कब माना जाएगा, जब रजिस्टर कर लेगा, लॉगिन कर लेगा और वो कोर्स के अंदर चला जाएगा। जब वो कोर्स के अंदर चला जाएगा तो यूआरएल कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो जब वो इस, इस हिस्से में पहुंच जाए तो समझो Conversion हुआ है और हमने वही चीज फेसबुक को यहाँ बता दी है। ये Conversion मैं पहले से क्रिएट कर चुका हूँ। यहाँ पर देखिए टॉप एफिलिएट रिसोर्सेज, तो ये यूआरएल यहाँ पर डला हुआ है जो हमने बोला, इस यूआरएल का पार्ट। तो इसमें लिखा हुआ है all URL traffic where URL contains. तो जितने भी लोग इस यूआरएल पर चले जाएंगे फेसबुक उनको कन्वर्ट किया हुआ मान लेगा, राइट। और आपसे बात करते करते यहाँ पे एक मैसेज आ गया है कि आपका जो एड है वो रन कर रहा है, ये एक अच्छी बात है, ठीक है। अब मैं आपको एक और चीज इंपॉर्टेंट यहाँ बता देना चाहता हूँ, Bonus Point दे देना चाहता हूँ। Bonus Point क्या है कि जब आप एड रन करते हैं और फेसबुक को बोलते हैं कि इस पर्टिकुलर यूआरएल पर जितने भी लोग आए उन सबको आप Conversion मान लो, राइट। तो फेसबुक क्या है कि मैंने ये जो पेज का लिंक है, ये जो पेज का लिंक है, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ।
ये मैंने सिर्फ फेसबुक ऐड पे नहीं डाला, सिर्फ फेसबुक ऐड पर नहीं डाला, राइट। ये मैं अपने सोशल मीडिया की पोस्ट में भी डाल रहा हूँ, ये मैं व्हाट्सएप पे भी शेयर कर रहा हूँ लोगों के साथ, ये मैं गूगल ऐड से भी चला रहा हूँ और मैं ईमेल मार्केटिंग भी कर रहा हूँ। तो ये मैं कई जगह से प्रमोट कर रहा हूँ। तो फेसबुक क्या करता है, जितने भी लोग गए सबको Conversion मान लेगा, राइट। नहीं, हमने क्या किया है, यहाँ पर एक एंड में ट्रैकिंग लगा दी है। क्या लगा दी है? यूआरएल पैरामीटर्स। ये ट्रैकिंग लगा दी है। ये ट्रैकिंग जब ऐड स्टार्ट करते हैं तब लगाने का ऑप्शन आता है। अभी तो अजीब सी दिख रही है। इसका मतलब ये है कि जो बंदे इसी फेसबुक ऐड से गए हैं, इसी कैंपेन से गए हैं, उन्हीं को Conversion काउंट किया जाए। यहाँ पर मैं कुछ अगर मिस कर रहा हूँ, आपको आता है तो आप वो कमेंट करके बता सकते हैं। गलतियां सबसे हो सकती हैं, बट ये जो सेक्शन इसलिए लगाया गया है कि हम उन्हीं कन्वर्जेंस को कन्वर्जेंस माने जो लोग यहाँ से गए हैं। पता चला मैंने किसी को फेसबुक पे शेयर कर दिया नॉर्मली, वहां से भी Conversion मान लिया आपने, और गूगल से डाला वहां से भी Conversion मान लिया आपने, जहां से मर्जी डाला सब Conversion मान लिया। तो वो हम सही कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं अपनी फेसबुक की जो एफिशिएंसी है उसको। तो यहाँ पर जो यूटीएम ट्रैकिंग है वो जरूर डालनी चाहिए, यूआरएल पैरामीटर्स जरूर डालने चाहिए। आप बिल्ड अ यूआरएल पैरामीटर, तो कैंपेन, इस कैंपेन से बंदा आए, इस एड सेट से आए, इस कैंपेन नेम से आए, इस कैंपेन कंटेंट से जो बंदा आए, समझो वो हमारे फेसबुक ऐड का Conversion है, नहीं तो नहीं है, राइट। तो ये चीज जरूर करनी चाहिए। मैं इसको पहले मिस कर जाता था, राइट, तो इससे पता नहीं चलता। Facebook, Telegram, LinkedIn, social media, YouTube, Google ad, जहां मर्जी डाला सब फेसबुक काउंट कर लेगा कि जी भैया मैंने किया है सब Conversion. नहीं, उसके लिए ये चीज यहाँ पे कर देनी जरूरी है। तो दोस्तों इस तरीके से Conversion tracking की जाती है Events Manager के जाके अंदर। ओके, Events Manager में जाना होता है, लेफ्ट में आपको कस्टम कन्वर्जेंस मिलते हैं और यहाँ पर Conversion set up किया जाता है। मैं एक बार दोबारा बताता हूँ रिव्यू करके कि बंदा आपकी एक वेबसाइट पे जाता है और उस वेबसाइट के पेज से तुरंत बाहर आ जाता है, तो Conversion नहीं होता है। वो उस पेज से दूसरे पेज पे जाता है और दूसरे पेज को हम Conversion tracking में डालते हैं, तो माना जाता है कंप्लीट Conversion. आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आप Conversion tracking सीखना चाहते होंगे या कोई डाउट रहे होंगे Conversion tracking से, अगर कोई रिलेटेड आपका डाउट है वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हमारी कम्युनिटी जो है करियर बिल्डिंग स्कूल, उसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत बढ़िया सुविधा है आपके लिए। यहाँ पर आप जाएंगे तो कम्युनिटी है, कम्युनिटी में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर अपने सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, आपको बहुत बड़ी सुविधा मिलती है। और हर एक कोर्स का कम्युनिटी है, ये फ्री कम्युनिटी है, इस फ्री कम्युनिटी का कोई भी हिस्सा बन सकता है। ये दूसरे कोर्स की कम्युनिटी है, हर कोर्स की कम्युनिटी है। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है ईमेल मार्केटिंग से रिलेटेड तो कोशिश कीजिए ईमेल मार्केटिंग में पूछा जाए। अगर आपके पास क्वेश्चन है व्हाट्सएप से रिलेटेड तो व्हाट्सएप में पूछा जाए। आपके पास क्वेश्चन है डायमंड मीट से रिलेटेड, डायमंड मीट में पूछा जाए। इनर सर्कल से रिलेटेड इनर सर्कल में पूछा जाए तो ज़्यादा बेटर है। बट अगर आप सारे क्वेश्चंस अपने ओपन क्लब में पूछ लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सारे मैसेजेस देखता हूँ आपके और सारे मैसेजेस का रिप्लाई करता हूँ। तो आपको एक ऐसी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है जो आपके सवालों का जवाब भी मिले आपको और आपको वहाँ से हेल्प मिले। इस तरह कम्युनिटी में आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, मैं सारे क्वेश्चंस का जवाब दूंगा। आप दूसरे लोगों की हेल्प भी कर सकते हो और दूसरे लोग भी आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो community is a very important thing. अगर आप बढ़ना चाहते हैं आगे, एक कोच होना चाहिए आपके पास, एक कम्युनिटी होनी चाहिए, क्योंकि हम जैसे लोगों के बीच में रहते हैं वैसा ही हम बन जाते हैं। और ये मेरे साथ हुआ है तो मैं इसे बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ, बिल्कुल किताबी ज्ञान नहीं है ये कि हम जैसे लोगों के साथ रहते हैं वैसे ही बन जाते हैं। हकीकत में ऐसा ही होता है। नॉर्मल लोगों के साथ रहते हैं अपन लोग और उनकी नॉर्मल बातें सुनते हैं, नॉर्मल हमारे ड्रीम्स हो जाते हैं, नॉर्मल हमारा बिहेवियर होता है और हमारे अचीवमेंट्स भी नॉर्मल होते हैं। तो आपको अगर जैसा चाहिए, जैसा चाहिए उससे थोड़े से ऊपर वाले लेवल के लोगों के साथ जुड़िए। फॉर एग्जाम्पल, आपको गाड़ी चाहिए ग्रैंड विटारा, मारुति सुजुकी की ग्रैंड विटारा नई लॉन्च है, वो चाहिए, बट आप अपना गोल मारुति सुजुकी ग्रैंड विटारा मत बनाओ, आप अपना गोल बनाओ फॉर्च्यूनर। फॉर्च्यूनर का गोल बना के चलो और काम करो, तो ग्रैंड विटारा तो तीन चार आ जाएंगी, राइट। और फॉर्च्यूनर अगर चाहिए आपको, राइट, तो फिर लैंड क्रूजर का गोल बनाओ। मुझे लैंड क्रूजर लेनी है, रेंज रोवर डिफेंडर लेनी है, महेंद्र या जीप की रूबिकॉन लेनी है, या कोई और लेनी है, बीएमडब्ल्यू सीरीज वीरीज लेनी है। तो गोल हमेशा बहुत बड़ा बनाओ और उस गोल के लिए काम करो। छोटे मोटे गोल तो रास्ते में अचीव होते रहेंगे, राइट। ये थोड़ा मोटिवेशन था, मुझे लगा जरूरी है सबके लिए, मैंने शेयर किया। इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। मैंने इस वीडियो में रिकॉर्ड करने में बहुत सारी गलतियां की हैं, वो ये कि मैं Screen Share Karna Bhool Gaya एक दो बार, बट ओवरऑल जो मैं सिखाना चाहता था वो मैं शायद कर पाया। बाकी आप कमेंट करके बताओगे कर पाया या नहीं कर पाया, और आई होप मेरी आवाज़ तो आई रही होगी। Thank you very much guys. जय हिंद, जय भारत।